फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप सभी का आपके अपनी YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं संगीता स्वागत करती हूं। और इस चैनल के माध्यम से हम लोग SOCIOLOGY से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करते हैं। अभी जो हमारे क्लासेस चल रहे हैं उसमें हम लोग jharkhand lady supervisor का SOCIOLOGY का सिलेबस को कवर कर रहे हैं। UNIT-5 का जो टॉपिक है वो है आपका हिंदू विवाह, मैरिज और फैमिली के संदर्भ में। तो आपका जो UNIT-5 और UNIT-14 है एक ही है, तो इसलिए मैं कोशिश कर रही हूँ कि सारा टॉपिक को मर्ज करके आप लोगों के पास लेकर आ सकूँ। हम लोग प्रीवियस क्लास में देखे थे हिंदू विवाह से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को। आज के क्लास में हम लोग मुस्लिम विवाह से रिलेटेड एमसीक्यू को देखेंगे, इसलिए क्लास आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। क्लास को आप लोग क्लास तक देखिए। अगर आपको क्लास हेल्पफुल लगे तो ज़रूर इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। और साथ ही वैसे कैंडिडेट जो SOCIOLOGY के Paid Group से जुड़ना चाहते हैं तो उसका प्रोसेस मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी हूँ, आप जाकर उसे ज़रूर एक बार चेकआउट कीजिए। अगर आपको किसी भी प्रकार की क्वेरीज है या किसी प्रकार की आपको कांटेक्ट करना चाहते हैं तो वहाँ पर मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए क्या हम लोग आज पढ़ेंगे, मुस्लिम विवाह एवं परिवार। तो मुस्लिम विवाह के मुस्लिमों में किस प्रकार का विवाह है उसको हम लोग देखेंगे। पहला क्वेश्चन है कि मुस्लिम संप्रदाय में पाया जाने वाला विवाह का अस्थायी रूप है। मुस्लिम जो संप्रदाय होता है उसमें विवाह का अस्थायी रूप कौन सा होता है? निकाह, मुता, मेहर या पर्दा। तो अस्थायी रूप के बारे में बात की जा रही है तो उसमें जो मुता है वो एक अस्थायी रूप है, यानी टेम्पररी मैरिज है, जो कि मेनली कहाँ पे पाया जाता है तो मुस्लिम समाजों में देखने को हमें मिलता है। और ये विवाह का सर्वप्रमुख विशेषता है कि, और इसका जो संबंध है ये एक इसको इसका हम मान सकते हैं कि ये एक कॉन्ट्रैक्ट है और एक विशेष अवधि के लिए होता है और इस अवधि के समाप्त होते ही विवाह का संबंध अपने आप क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। मुता में भी मेहर का निर्धारण किया जाता है। यदि पति निश्चित अवधि से पहले ही विवाह संबंध को समाप्त करना चाहे तो उसे हिबा ए मुद्दत कहा जाता है कि जब उसे उसी प्रकार उसी समय मेहर की पूरी राशि का भुगतान करना होता है। और यदि पत्नी सीधा ऐसा करती है तो उसे अवधि के अनुपात में ही मेहर की राशि का कुछ हिस्सा छोड़ना पड़ता है। ऐसे विवाहों से उत्पन्न बच्चों का भी पिता की संपत्ति में हिस्सा हो जाता है। यद्यपि हजरत मुहम्मद ऐसे विवाहों को अच्छी दृष्टि से नहीं देखते थे, फिर भी इस्लाम द्वारा ऐसे विवाहों को मान्यता दी गई है। यही कारण है कि कुरान के कट्टर अनुयायी शिया लोग कुरान के आधार पर इस वैधता पर बल देकर इस व्यवहार में लाना बुरा नहीं समझते।
ऐसा प्रतीत होता है कि अरबी सामाजिक व्यवस्था में पहले इसी प्रकार के विवाहों का आधिक्य था, लेकिन बाद में इस्लाम धर्म में संशोधन होने के बाद इसे देखने को मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि देखिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट दिया गया है कि मुसलमानों में विवाह क्या एक संविदा, एक कॉन्ट्रैक्ट होता है, ठीक है। तो मुस्लिम जो विवाह होता है उसमें विवाह के तीन रूप पाए जाते हैं। निकाह जो कि परमानेंट मैरिज होता है, मुता टेम्पररी मैरिज होता है और फासिद विवाह। निकाह को सही विवाह भी कहा जाता है। इसमें पति पत्नी की स्वतंत्र सहमति से विवाह संबंध स्थापित होते हैं और तलाक न दिए जाने तक यह बना रहता है। ऐसा विवाह पूर्णतः मुस्लिम रीतियों के अनुसार होता है। यद्यपि मुस्लिम जो मुसलमानों में विवाह का इस रूप का प्रचलन सबसे अधिक है, लेकिन सुन्नियों में केवल इस स्वरूप को मान्यता दी जाती है। फासिद विवाह में यदि विवाह के बीच कुछ घटनाएं यानी फसाद सामने आती हैं तो उन्हें दूर किए बिना विवाह कर लिया जाता है। जैसे स्त्री या पुरुष में कोई भी मूर्ति पूजक हो और विवाह कर ले तो फासिद विवाह होगा। यदि बाद में व्यक्ति मूर्ति पूजक धर्म परिवर्तन के अनुसार मुसलमान बन जाता है तब वो सही विवाह हो जाता है। मुसलमानों में एक प्रकार का विवाह और पाया जाता है जो कि गैर कानूनी शून्य विवाह कहलाता है, वो बातिल विवाह कहलाता है, जिसमें दोनों पक्षों में कोई नागरिक अधिकार प्राप्त नहीं किए हों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुता विवाह प्रचलित है। मुता विवाह मेनली कहाँ आपको कौन से मुसलमान में देखने को मिलेगा? अशरफ मुसलमान, सिया मुसलमान, सुन्नी मुसलमान या सुन्नो एवं सिया दोनों में? तो ये आपका सिया मुसलमान में मिलेगा। ये पीजीटी के एग्जाम में आपसे पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुस्लिम समाज में प्रचलित अस्थायी प्रकृति के विवाह को निम्नलिखित में से क्या कहते हैं? तो मुस्लिम समाज में जो अस्थायी प्रकृति के विवाह मिलते हैं उसको मुता विवाह बोला जाता है। मुस्लिम विवाह का स्वरूप इसमें से कौन सा है? तो मुस्लिम विवाह का स्वरूप की अगर बात की जाए तो मुस्लिम में मुसलमानों में आपका जिहड़ नहीं है, स्वरूप नहीं पूछा जा रहा है, तो जिहड़ यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है। मुता है, फासिद है, बातिल है, लेकिन जिहड़ देखने को नहीं मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुसलमानों में तलाक के किस रूप में पति पत्नी परस्पर सहमति से विवाह विच्छेद तय करते हैं तथा किसी भी पक्ष को दूसरे के लिए क्षतिपूर्ति नहीं देनी पड़ती है? तो मुसलमानों में तलाक का एक ऐसा रूप जिसे पति पत्नी परस्पर सहमति से विवाह विच्छेद कर लेते हैं, और ये पक्ष कौन सा है? तो ये मुबारत है। तलाक के माध्यम से पद्धतियों में एक मुरब्बत या मुबारत मुसलमानों में तलाक पति पत्नी को पारस्परिक सहमति से होता है, जिसमें किसी भी पक्ष के को दूसरे के लिए हर्जाना नहीं देना पड़ता है। खुला में पत्नी द्वारा क्षतिपूर्ति देना आवश्यक हो जाता है, जबकि मुअर्रब में इस प्रकार का कोई प्रतिबंध हमें देखने को नहीं मिलता है। अन्य इंपॉर्टेंट फैक्ट की अगर बात की जाए तो तलाक के अन्य प्रथागत नियमों में जो न्यायालयों में शरण नहीं लेनी पड़ती है। तलाक यह अलिखा अलिखित तलाक तीन प्रकार के होते हैं, तलाक हसन, तलाक अहसन, तलाक हसन और तलाक उल बिद्दत। ईला, यदि पति एक कसम लेकर चार माह तक पत्नी का सहवास न करने की प्रतिज्ञा करता है तो इस अवधि में तलाक की रस्म पूरी मान ली जाती है। खुला, इस प्रकार के तलाक का प्रस्ताव पत्नी द्वारा रखा जाता है। ऐसे स्थिति में पत्नी को यह आश्वासन देती है कि वो मेहर की राशि नहीं लेगी अथवा किसी अन्य रूप में क्षतिपूर्ति नहीं करेगी। तलाक के रूप में जिनका प्रस्ताव तो प्रथागत नियमों के आधार पर होता है, लेकिन अंतिम रूप से तलाक की घोषणा अदालत द्वारा की जाती है तो वो क्या कहलाता है? जिहर तथा लियान कहलाता है। जिहर यद में यदि पति पत्नी को ऐसी स्त्री मान लेता है जिसके साथ मुस्लिम कानूनों के अनुसार विवाह संबंध नहीं हो सकता, तो पत्नी अपने पति के प्रायश्चित करने को कहती है, लेकिन पति इस प्रकार का मतलब नहीं करता तो वो विवाह विच्छेद हो जाता है। लियान में यदि पति अपनी पत्नी पर व्यभिचारी होने का आरोप लगाता है और अपने आरोप को वापस नहीं लेता, तब पत्नी अदालत में तलाक के लिए प्रार्थना दे सकती है। ऐसा आरोप में स्त्री स्वयं ही अपने पति को तलाक नहीं दे सकती, बल्कि उसको अदालत का शरण लेना होगा। मुस्लिम समाज में पति पत्नी को सहमति से होने वाला जो तलाक होता है वो क्या कहलाता है कि मतलब दोनों की सहमति के अनुसार अगर वो तलाक ले रहे हैं तो उसे क्या बोला जाता है? उसे लियान बोला जाता है, जिसे जिसमें पति पत्नी दोनों की सहमति मौजूद रहती है। सॉरी, उसे मुबारत बोला जाता है। पति पत्नी की सहमति जो रहती है उसको क्या बोला जाता है? मुबारत बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुस्लिम में पति पत्नी को पारस्परिक सहमति से होने वाला तलाक का नाम क्या है? मुस्लिम समुदाय में पति पत्नी है, उनके पारस्परिक सहमति से होने वाला तलाक को क्या बोला जाएगा? उसे क्या बोला जाएगा? मुबारत बोला जाएगा। उन दोनों की सहमति से जो तलाक हो रहा है उसे बोला जाएगा मुबारत। ठीक है, मुस्लिम में समुदाय में पति पत्नी के पारस्परिक सहमति से होने वाला तलाक को क्या बोला जाएगा? मुबारत, मुबारत बोला जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। ये रिपीटेड क्वेश्चन है, बार बार पूछे गए, ये मेरे हम नहीं बनाए बल्कि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आया हुआ है वही क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक मुस्लिम पत्नी को पति द्वारा विवाह के समय दिया जाने वाला धन क्या कहलाता है? तो उसको मेहर बोला जाता है। मुस्लिम विवाह में मेहर का निर्धारण एक अनिवार्य नियम है जिसे प्राप्त करने का स्त्री को सामाजिक और कानूनी अधिकार दिया गया है। मेहर का तात्पर्य उस धनराशि से है जो विवाह के समय पति द्वारा पत्नी को प्रदान की जाती है अथवा भविष्य में उसके भुगतान का वादा किया जाता है। प्राचीन अरबी समाज में मेहर का तात्पर्य कन्या मूल्य से था, क्योंकि तब यह राशि वर पक्ष की ओर से कन्या के पिता को दी जाती थी। इस राशि को सदक कहा जाता था तथा कन्या के पिता का यह अधिकार था कि वह सदक की राशि वर पक्ष को वापस करके कभी भी अपनी कन्या को उसे स्वतंत्र कर ले। इस्लाम धर्म में इस स्थिति में कुछ सुधार करके मेहर को स्त्री की संपत्ति घोषित कर दिया गया।
इससे इसका संबंध स्त्री को खरीदने से ना जोड़ा जा सके। इस प्रकार प्राचीन अरबी व्यवस्था में सदक का स्थान वर्तमान में मेहर ने ले लिया। मुसलमानों में प्रचलित यह मेहर सामान्यतः तीन प्रकार का होता था। वो तीन प्रकार के कौन से थे? सत्वर मेहर, स्थगित मेहर और उचित मेहर। ये तीन प्रकार के मेहर हमें मुस्लिम समाजों में देखने को मिलते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वर द्वारा वधू को संपत्ति देने के वायदे का उदाहरण है? मतलब एक वर द्वारा वधू को दिया जा रहा है तो वो मेहर कहलाएगा। क्या कहलाएगा? वो मेहर कहलाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन मेहर का भुगतान, यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आपका वर द्वारा वधू को संपत्ति देने का वादा क्या कहलाता है? मेहर कहलाता है। मेहर का भुगतान करता है, मेहर का भुगतान कौन करता है? वर के पिता द्वारा वधू के माता पिता को या वधू द्वारा वर को, वर द्वारा वधू को। तो मेहर किसको दिया जाता है? तो वर द्वारा वधू को जो धनराशि दी जाती है वो क्या कहलाती है? मेहर कहलाती है। मुस्लिम वधू को दिया जाना वाला मूल्य क्या कहलाता है? जो मुस्लिम वधुएं होती हैं उनको दिया जाना मूल्य क्या कहलाता है? मेहर कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुस्लिम विवाह क्या है? तो मुस्लिम विवाह जो है यानी निकाह एक स्त्री और पुरुष के बीच होने वाला एक समझौता है जिसका उद्देश्य परिवार के संपत्ति का उपयोग करना, बच्चों को जन्म देना होता है। ठीक है, यह क्या है? एक प्रकार का समझौता माना जाता है। ठीक है, उन्हें वैध रूप प्रदान करना। मुस्लिम विवाह कानून के अनुसार जो विवाह स्त्री पुरुष के बीच किया गया वो बिना शर्त की संविदा है जिसका उद्देश्य संतानोत्पत्ति तथा बच्चों को वैध रूप प्रदान करना होता है। हृदय ने मुस्लिम विवाह को परिभाषित करते हुए लिखा है कि मुस्लिम विवाह क्या एक समझौता है जिसका उद्देश्य यौनिक संबंध और बच्चों को जन्म को कानूनी रूप देना है तथा समाज के हित में पति पत्नी और उनसे उत्पन्न संतानों के अधिकारों का रक्षा करने के लिए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस धर्म में विवाह को एक संविदा माना गया है? तो मुस्लिम समाजों में ये विवाह को क्या बोला जाता है? एक संविदा माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुस्लिम विवाह होता है तो मुस्लिम विवाह क्या होता है? मुस्लिम विवाह जो होता है वो एक सामाजिक समझौता है। तो I hope आप लोगों को आज की क्वेश्चंस की सीरीज हेल्पफुल रही होगी। इसी प्रकार से आप लोग चैनल के साथ बने रहिए। हम लोग एमसीक्यू और थ्योरी कंप्लीट करते रहेंगे। मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का thank.